महादेव बेटिंग एप मामले में अब तक कई एक्टर्स के नाम सामने आ चुकी हैं अब इस लिस्ट में साहिल खान का नाम भी शुमार हो गया है महादेव सटेबाजी एप मामले में एक्टर साहिल खान को मुंबई पुलीस एस आईटी ने हिरासत में लिया था खान दा लोयन बुक एप नाम के एक सटेबाजी एप से जुड़ोय होए थे जो महादेव सटेबाजी एप नेटवक का भी हिस्सा है मामले में पहले मुंबई पुलीस एस आईटी ने उनसे पूछताच की थी एक्टर ने जमानत के लिए कोट का दर्वाजा भी खटकट आया था लेकिन उनकी जमानत याचिका खारिच कर दी गए एक्टर कुछ अतिसगर से हिरासत में लिया गया था वह लोटस बुक 24-7 एक सटेबाजी एप वेब साइट में भागदार है जो महादेव सटेबाजी एप नेटवक का हिस्सा है ए को सेलेबिटीज को बुलाते थे और पार्टी का आयोजन करते थे एक्टर को बेटिंग एप केस में इहरासत में लिया गया था इसके बाद साहिल को कोट में पेश किया गया है जा उनका पासपोर्ट जब्त कर लिया गया हाला कि फायर में उनके खिलाप कोई आरोप नहीं लगाया गया है लेकिन उनके जमानत को खारिच करते वें उन्हें चार दिन के लिए कस्टेडी में भेजा गया है स्विवादित मामली की जाच के लिए इसाइटी का गटन किया गया है जो गेर कानूनी तरीके से हुए महादेव बेटिंग एप और रियल एस्टेट कंपनी के बीच हुए फाइनेंशल ट्रांजिक्शन का पता लगाएगी बताया जा रहा है कि यह स्केम 15,000 करोड तक का है बतादे एक्टर साहिल खान अपनी फिटनेस के लिए जाने जाते हैं उन्होंने एक्स्क्यूज मी और स्टाइल जिससे फिल्मों में काम किया है हालाकि साहि के लिए देखते रहिए दे नगरे नियूस